नमस्कार आप देख रहे हैं पाइनर हर्याना और मैं हूँ आपकी साथ ओनिका महेश्वरी चाइना इस्टन एरलाइन्स का बोईंग 737-800 विमान गौाइंग शी में सोमवार दोपहर दुरभटना घ्रस्थ हो गया इसने कौनमिंग से उडान भरी थी और ओद्योगिक शेर गौांग जू जा रहा था फ्लाइट रडार से मिली जानकारी के मताबिक इस दुरभागे शाली विमान ने स्थानिय समय अनुसार दोपहर एक बचकर ग्यारा मिनट पर कौनमिंग एयरपोर्ट से उडान भरी थी ये दोपहर दोबचकर बीस मिनट पर 39,100 फीट की उचाई पर उड रहा था करीब दोबचकर बीस मिनट पर इससे संपर्ख तूट गया था चीन में सोमवार को हुए इस बड़े विमान हादसे के बीस घंटे बाद धी कोई यात्री या चालक दल का सदस्य जीवित नहीं मिला है आपको बता दे कि चीन के सरकारी प्रसारक सिसी टीवी की रिपोर्ट के अनुसार विमान में सवार 132 लोगों में से अब तक कोई जीवित नहीं मिला है ये चीन में करीब एक दशक के इतिहास में सबसे भीशन तुरासदी मानी जा रही है हाथ से के तुरंत बाद चीन के राश्वपती शी जिन पिंग ने राहत वबचा अबदल मौके पर भेजने के निर्देश दिये थे जिन पिंग ने दुरगटना पर हैरानी जताई है उन्होंने दुरगटना के कारणों की जाच करने और नागरिक विमानन शेत्र में सुरक्षा इंतजाम पुक्ता करने के निर्देश दिये बोईंग को सबसे सुरक्षत विमान माना जाता है एर स्पेस फोर्म ने कहा है कि हमारे तकनीकी विशिशग्य चीन के नागरिक विमानन विभाग के नितरत्व में जाच में सहायता के लिए तयार है आपको बता दे कि हाथसे के बाद विमान और जहां ये हाथसे का शिकार हुआ उस पहाड़ी इलाके में भयावे आग लग गई थी ये आग इतनी विक्राल थी कि ये नासा के उग्रहों के क्यामरों में दर्ज हो चुकी है सिसी टीवी के नुसायर तस्वीरों में घटना स्थल पर मलबा दिखाए दिया है राश्ट्रे समाचार पत्र पाइनेर हर्याना पढ़ने के लिए डाउनलोड करें हमारी वेबसाइट पर प्रकाशत ई-पेपर दिन भर की तमाम छूटी बड़ी खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चानल को वीडियो को लाइक, शेयर और कॉमेंट करना ना भूले